नमस्कार, मैं हूं किरण, आप देख रहे हैं news time nation. वक्त हो चला है अपराध जगत से जुड़ी बड़ी खबरों का। सुल्तानपुर में कुड़वार पुलिस ने एक युवक को ढाई सौ ग्राम गांजे के साथ गिरफ्तार किया। बताया जा रहा है कि आरोपी का नाम मनीष सोनी है। अमेठी में कोतवाली क्षेत्र के मंगलपुर गांव के पास चाचा भतीजी को एक भैंस ने टक्कर मार दी। बताया जा रहा है कि चाचा अपनी भतीजी को कोचिंग छोड़ने जा रहे थे, तभी उनकी बाइक को भैंस ने टक्कर मारी है। अमेठी में जामू थाना क्षेत्र के पूरे सीधी सिंह में अरविंद यादव नाम के शख्स ने कुछ लोगों पर दबंगई का आरोप लगाया। अरविंद का कहना है कि जमीन हथियाने के लिए कुछ लोगों ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी है। अमेठी में गौरीगंज कोतवाली क्षेत्र के रेलवे लाइन ट्रैक पर एक युवक का शव मिला। बताया जा रहा है कि युवक का शव टिकरिया क्षेत्र में मौजूद ट्रैक पर कटा मिला है। अमेठी में थाना अमेठी पुलिस ने विद्यालय में चोरी करने की योजना बनाने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। इनका नाम सौरभ और सुजीत बताया जा रहा है। बहराइच में थाना जरवल रोड पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया। इन सभी पर अलग अलग मामलों में मुकदमा दर्ज है। बहराइच में थाना रुपईडीहा पुलिस ने एक वारंटी को गिरफ्तार किया। आरोपी का नाम रामराज बताया जा रहा है। बहराइच में थाना विश्वेश्वरगंज पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन दोनों को न्यायालय में पेश करने की कार्रवाई की गई। लखीमपुर खीरी की थाना पसगवां पुलिस ने छह वारंटी आरोपियों को गिरफ्तार किया। इनके नाम दरबारी, राजेश, गुड्डू, राम नरेश, बलराम और वीरपाल बताए जा रहे हैं। लखीमपुर खीरी में थाना भीरा पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। इनके नाम सूरज और सतीश हैं। औरैया में सदर कोतवाली क्षेत्र के मंगलाकाली के पास पुलिस की मुठभेड़ एक आरोपी से हो गई। बताया जा रहा है कि इस दौरान पुलिस ने भांजी का किडनैप करने वाले दीपक नाम के आरोपी को गिरफ्तार किया है। रामपुर में थाना अजीमनगर के गांव ढोकपुर में दो युवकों की मौत से मातम पसरा हुआ है। बताया जा रहा है कि अठारह साल के असलम और तेईस साल के फारूक को किसी वाहन ने टक्कर मार दी, जिससे उनकी मौत हो गई। बरेली के ग्राम पचौमी में कुछ लोगों ने खेत में घुसकर चार बीघे गेहूं को पार कर दिया। बताया जा रहा है कि पीड़ित ने पुलिस से मदद की गुहार लगाई है। आपको ये खबरें कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आप ये खबरें फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें। इसके अलावा अगर आप इन खबरों से यूट्यूब के जरिए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल news time nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।